Hi everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो कैसे सब लोग? I hope everyone is fine and you are taking good care of your health. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कितना हद तक आपके पर्सन आपको चाहते हैं एंड उनके नज़रिए से देखकर आप कैसे इंसान हो, ठीक है। सो ये हम देखेंगे एंड डेफिनेटली देखेंगे आपके होने से या ना होने से उनको क्या फ़र्क पड़ता है या नहीं। Of course it will be a timeless collective for all zodiac signs and it is a general prediction. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। इंस्टाग्राम में फॉलो करें at Sudakshina one three six nine and you can also subscribe my second channel. So let's get started. इस दौरान आप अपने पर्सन के बारे में लगातार फोकस कीजिए और हम देखेंगे कि वो वाकई में क्या सोचते हैं आपके बारे में एंड आपका होने से या ना होने से क्या उनको फ़र्क पड़ता है, ठीक है। To what extent do they love you and whether your existence okay does affect them or not. So let's see. Universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction. Thank you universe, thank you spirits, and thank you guides. Okay, so what is the thing is like that, um, यहाँ पे जो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो है कि it's a piece of skeleton, ठीक है। यहाँ पे एक स्केलेटन है जो इंडिकेट करता है कि ऑफ कोर्स आप दोनों के बीच में बहुत कुछ हादसा ऐसा हो चुका है जो लगभग कुछ लोगों के लिए, it's not for everyone, कुछ लोगों के लिए बिल्कुल एंडिंग्स तक चला गया था, ठीक है। जिस तरह से होता है ना वॉल्केनिक माउंटेन, मतलब आपको पता है ना फायरी माउंटेन, जहाँ से वॉल्केनो जो लावा जो निकलते हैं, ठीक है, आग का गोला जो बोल सकते हैं निकलते रहता है, ठीक है। तो उस तरह का एटमॉस्फेयर, ठीक है, जहाँ पे हाई प्रेशर जोन है, जहाँ पे बहुत खतरनाक चीज़ें होते हैं, ठीक है, तो उस तरह का जिस तरह से एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, तो आप दोनों के बीच में लगभग वैसे ही जैसे आपको लग रहा होगा कि आप दोनों में से मतलब किसी को तो इस रिलेशनशिप में क्विट करना ही पड़ेगा, ठीक है। इस तरह का माहौल कुछ हुआ था। Maybe there were certain evil energies that had come in between, वरना इतना खतरनाक सिचुएशन कैसा होता, ठीक है। सो यहाँ पे मुझे दिख रहा है मे बी आपके पर्सन के घर वाले आपको मानने के लिए रेडी नहीं थे, फिर आप दोनों डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, आपके पर्सन किसी और जगह पे रिलेशनशिप रखे थे एंड आपको बताया नहीं थे, और जब आपको पता चला आपकी जैसे पैरों तले ज़मीन खिसक गया और कहीं ना कहीं पे आप इतना शॉक्ड हुए कि जिस इंसान के लिए मैं अपने ही बहुत कुछ आ, मैंने अपना समय दिया, मैंने अपना वक्त दिया, मैंने अपना दिल दे दिया उनको, और आ, किसी को भी मैं एक्सेप्ट नहीं कर पाया या कर पाई, उन्हीं ने उन्होंने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, ठीक है। So there was like a volcanic eruption, ठीक है, वॉल्केनो जो माउंटेन होता है, पहाड़ होते हैं ना, वो हमेशा बस्ट नहीं होते, कभी कभार बस्ट हो जाते हैं, एक्सप्लोशन हो जाते हैं, जैसे बॉम्ब गिर गया हो, ऐसा कुछ होता है और पूरी तरह से आग फैल जाता है, इसलिए उसके आसपास ना माना जाता है कि कोई भी नहीं रहते, ठीक है। सो इसी तरह से यहाँ पे मुझे एक जेलीफिश नज़र में आ रहा है। सो कहीं ना कहीं पे जेलीफिश जो है उसको अगर टच करे तो वो पॉइजन छोड़ देता है। सो कहीं ना कहीं पे सॉफ्ट, ठीक है, हो सकता है कि आपके पर्सन जो है आपके साथ डीलिंग्स बहुत ज़्यादा सॉफ्ट किया करते थे, लेकिन कहीं ना कहीं पे इनको मतलब आप जब से इनके करीब आए हैं तब से आप बहुत ज़्यादा उदास फील करते हैं, इस वजह से कि आपको इनसिक्योरिटीज़ महसूस होता है ज़्यादा। इससे पहले इतना ज़्यादा पॉजिटिव आप किसी भी रिलेशनशिप में नहीं हुए, आपने हर एक रिलेशनशिप में जैसे नॉर्मली रह, रहने की कोशिश की, लेकिन ये देखिए रिलेशनशिप कुछ खास था आपके लिए और अभी भी है, ठीक है। And I find it like that. यहाँ पे देखो एक वाइन ग्लास बनते बनते जा रहा है एंड यहाँ पे मुझे कुछ दिखाई दे रहा है, it's like a bread butter toast parties, ठीक है, food drinks on the table. तो कहीं ना कहीं पे आपके पर्सन चाहते हैं कि सेलिब्रेशन हो, ठीक है, खुशियाँ मनाए, लेकिन किस तरह से, how how is it possible, तो they are thinking about. Okay, so I do find कि आप जो है ना इस इंसान, मतलब आपके पर्सन जो है ना इस रिलेशनशिप के लिए, इस संबंध के लिए फिर से एक चाह रखते ज़रूर है ऑफ कोर्स कि सब कुछ सही हो जाए and everything should come back into place, सब लोग मान जाए, आप दोनों के बीच में डीप अंडरस्टैंडिंग बने, आप दोनों एक दूसरे के लिए समझना सीखे। So they want it like this. आप क्या चाहते हो ये उनके लिए बहुत ज़्यादा मैटर करता है। सो, यहाँ से हम देखेंगे कि आप उनके नज़रिए से आप कैसे इंसान हो। So how you are as per their point of view, so how you are as point of as per their point of view, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से देखने से आप कैसे इंसान हैं। आप ऐसे इंसान हैं जो इतना ज़्यादा हलचल नहीं मचाते हैं, आप ऐसे इंसान हैं जो शांत रहना ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफर करते हैं। आप उस पंखे की तरह है जो गर्मी में, ठीक है, बहुत ज़्यादा ठंडाई के एहसास देते हैं, उस तरह से ही मुझे दिखाई दे रहा है। Can you see the fan over here? Hmm And you are very much you are having very much cooling and calming effect ठीक है? आप जैसे बर्फ़ हो और वो जैसे आग है, आप तो मतलब आप ही उनको पूरी तरह से शांत कर सकते हैं। अगर वो गुस्सा करते हैं तो आप ही उनको शांत कर देते हो। अपने बातों से मे बी अपने अदा से, अपने ब्यूटी से, अपने और से। So they feel this things about you वो चाहते हैं कि आप उनको डीपली अंडरस्टैंड करें। यहाँ पे देखो, गणेश जी की यहाँ पे फिर से यहाँ पे आ रहा है फेस। सो, सारी बाधाएँ जो है अब दोनों के बीच में जो रुकावटें हैं वो ऑटोमेटिक गायब हो जाए। ठीक है सारे evil energies out of door हो। I can find the okay I can find the letter U U U two times U I found okay I L N eleven okay मुझे रिबन्स भी दिखाई दे रहा है। जैसे कोई पार्सल जैसे कोई गिफ्ट आपके पर्सन आपके लिए अवश्य लेने वाले हैं। I do find कि ये जो इंसान है ना, ऐसे इंसान है जो आपके होने से या ना होने से ऐसा नहीं है कि उनको फ़र्क नहीं पड़ता है। वो आपके होने से भी उनको बहुत ज़्यादा असर होता है उनकी ज़िंदगी में। उनको लगता है कि आप वैसे इंसान हो जो आप ज़्यादा से ज़्यादा माइंड नहीं करते हर एक चीज़ को। आप हर एक चीज़ को इतना ज़्यादा ऐसा नहीं है कि वो कुछ बोल देंगे, आप तुरंत माइंड कर लेंगे। नहीं, वो आपके साथ बात करने में कंफर्टेबल महसूस करते हैं। एंड ऐसा नहीं है कि वो मतलब आप उनके बातों से हमेशा रूठ जाते हो या उनको ही मनाना पड़ता है, बल्कि उल्टा केस भी हो सकता है कि आप इनको मनाते हो और वो रूठते हैं, ठीक है। फिर कहीं ना कहीं पे उनको लगता ज़रूर है कि मैं जो भी कर रहा हूँ या कर रही हूँ वो गलत है। किसी को इतना भी, किसी से इतना भी एडवांटेज नहीं लेने चाहिए। सो, उनको पता है कि आप कभी भी किसी से भी गलत फ़ायदा नहीं उठाए हो। उनके नज़रिए में आप बहुत ही ज़्यादा रेस्पेक्टेड हो, ठीक है। आप दूसरे लड़का या लड़की के जैसा बिल्कुल नहीं है because you are truly, you share the true bonds with this partner. So I do find कि जैसे फूल के झूले होते हैं ना, झूला आपने देखा होगा, सो फूलों से बनता हुआ झूला मुझे दिख रहा है यहाँ पे। जैसे वो चाहते हैं कि फूलों का जो झूला है उसमें आपको, ठीक है, <laughs> लेके बैठे और आप दोनों बहुत ज़्यादा, ठीक है, समय जो है वहाँ पे आराम से बिताओ, थोड़ा सा बात करो। तो उस तरह के झूले मैं देख रही हूँ। मैं भी हो सकता है कि वो ऐसा शादी प्लान कर रहे हैं जहाँ पे दूल्हा दुल्हन झूले में बैठेंगे। उस तरह का ड्रीमी थॉट्स, ठीक है, इमेजिनेशन इनके माइंड पे चलता रहता है। Okay, so I do find over here, यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ उस तरह के ख्यालात। यहाँ पे Aries and Scorpio is very important. कुछ लोगों के लिए हो सकता है अगर आप मैरिड है या कहीं ना कहीं पे आपके फैमिली के साथ आपका ट्रिप ज़रूर हुआ है, कहीं जहाँ पे गोमुख है, हो सकता है हॉट स्प्रिंग्स में आपने नहाया है, इसलिए मुझे वहाँ पे वॉल्केनिक कुछ माउंटेन दिखा था पहले, इसलिए मुझे वहाँ पे फील हुआ कि ऐसा कोई पहाड़ है जहाँ से आग निकलते हैं और उसी में भी आग, ऐसा माना जाता है कि वो जो गर्म पानी ऑटोमेटिकली हो जा रहा है उसके नीचे यही कारण है। Maybe there is a fire inside under the mountain, ठीक है, वही मैं इसलिए देख पा रही थी। मैं भी स्पिरिचुअली और बहुत कनेक्टेड टू ईच अदर। हो सकता है कि आपकी शादी होने के बाद भी आप लोग बहुत सारे स्पिरिचुअल प्लेसेस में एक साथ जाए या गए थे आप लोग पहले। सो मैं भी वो जो फूलों का जो झूला मैंने आपको कहा, वो कृष्णा जी भी राधा जी के साथ वैसे ही झूला झूलते थे। उस तरह का फीलिंग्स पता नहीं क्यों मुझे हो रहा है। यहाँ पे एक बटरफ्लाई जैसे बनता जा रहा था। ओके, मंडप जैसे मैंने वहाँ पे देखा। सो, उनके नज़रिए से आप ऐसे फूल है जिसका महक कभी भी नहीं कम होगा उनके ज़िंदगी में। वाह, that's amazing ना। वो यहाँ पे देखो हमेशा माउस लेके वो अपने जो भी आपके पुराने photos है, ठीक है, PICTURES है, चाहे आपको अच्छा ना लगे या लगे, वो आपके सारे PHOTOS स्क्रॉल करके देखते हैं। हम्म, ऑल राइट। इवन आपके जो एक्टिविटीज़ रहते हैं सोशल मीडिया पे, वो भी जानने की कोशिश करते हैं, एनालाइज करने की कोशिश करते हैं कि आप किस तरह के इंसान हो। अगर वो आप भी आपको स्टिल नहीं जान पाए या अगर आपके लिए ये रिलेशनशिप एकदम पूरी तरह से ना न्यूली क्रिएटेड हो, मतलब नया रिलेशनशिप है, तो यहाँ से हम देख लेते हैं विद द ओरेकल कार्ड्स।
So universe spirit guides and angels please guide me in the right direction. कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए क्या एडवाइस आ रहा है। So priestess of Avalon, divine inspiration, ancient knowledge, initiation and healing. मैंने आपको यही कहा ना कि you are the source of inspiration, you are just like a healer to them. और ये कनेक्शन पूरी तरह से आध्यात्मिक ही है। Blue is the colour for, you can say that spiritual quest और स्पिरिचुअल नॉलेज। तो ऑफ कोर्स इस तरह से मुझे दिखाई दे रहा है। The white heart, realignment, awakening, new beginning and perspective. मैंने आपको यही कहा कि नई शुरुआत वो चाहते हैं, ठीक है। ये भटक चुके थे, ये जो है ना ये भटक गया था, ठीक है। फिर बाद में उसको पता चला कि अच्छा ये घर ही है जहाँ पे मुझे जाना है। सो फिर से ये इंसान आपकी ज़िंदगी में आ रहे हैं after lots of experiences. The other world, rebirth, journey, everlasting and the ethereal. So ये एक एवरलास्टिंग रिलेशनशिप है। कभी भी मैंने आपको जस्ट लास्ट में कहा था कि कभी भी आपके महक नहीं कम होंगे और कभी भी आपके आइडियाज़ या आपके जो एक ऑरा है कभी भी उनके लिए कम नहीं होगा। और दूसरा चीज़ है, ये रिलेशनशिप को फिर से एक नई नाम देना चाहते हैं, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। दूसरा चीज़ है, ये एक रिलेशनशिप जो है बहुत ज़्यादा सटल है। सटल का मतलब है बहुत ही ज़्यादा आप उसको सिर्फ महसूस कर सकते हो लेकिन देख नहीं सकते। रिलेशनशिप को आप महसूस कर सकते हो लेकिन इतना ज़्यादा आप देख नहीं सकते, मतलब सोच रहे हो ना दैट लेवल ऑफ एनर्जी। मैंने आपको ये भी कहा था कि आप ऐसे फूल हैं जिसका महक कभी भी नहीं ख़त्म होगा, तो उसी तरह से कुछ दिखा रहा है। ओके, 28 निम्यू, confidence, respect and self esteem. देखो आप ऐसे इंसान हैं जिसका सेल्फ रेस्पेक्ट कभी कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। आप maybe you are a spiritual adviser, maybe आप बहुत ज़्यादा इस आध्यात्मिक दुनिया में विश्वास रखते हो, अगर आप उस प्रोफेशन में भी नहीं हैं तो कहीं ना कहीं पे आपकी श्रद्धा, आपकी भक्ति, आपका जो प्रार्थना वो ज़रूर स्वीकार होगा and you remain tension free here. But किसी भी हालत में आपकी जो मान सम्मान है, आपकी जो अस्मिता है, उसके ऊपर कभी भी आँच नहीं आना चाहिए, ठीक है। So this is all about today's reading guys. I hope you like it and if you like please do share, subscribe and do comment in the comment section.